हेलो दोस्तों, propertylenden.com channel पे आपका welcome है। एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है तो मुझे लगा आपको उसके बारे में अपडेट कर दूं। न्यूज़ ये है, अपडेट ये है, हरियाणा सरकार ने पिछले महीने जो किसी भी प्लॉट पर हम Stilt Plus 4 बना सकते थे, फोर फ्लोर बना सकते थे, उसको बैन कर दिया था। ये बैन 23 फरवरी को लगाया गया था 2023 में, पूरे हरियाणा में बैन लगाया गया था। उसके बाद से जो लोगों के व्यू आ रहे थे वो मिक्स व्यू आ रहे थे। ज़्यादातर लोगों का ये कहना था कि ये सरकार ने ठीक नहीं किया, लेकिन कुछ लोगों का ये कहना था कि सरकार ने ये ठीक किया, इससे जो हुडा के जो सेक्टर्स हैं उसमें जो मकान है, उसमें जो प्लॉट्स हैं, उसमें जो फ्लोर्स बन रहे हैं, उससे जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पर काफ़ी बोझ बढ़ रहा है, इस वजह से इसको बैन जो किया है सरकार ने ठीक किया है। वहीं दूसरी तरफ लोगों का ये कहना था कि जो हुडा के जो सेक्टर्स हैं उसके अलावा जो डीडीजे के प्लॉट्स हैं वहाँ भी Stilt Plus 4 बनाए जाते हैं, इस वजह से जो लोग पूरा प्लॉट नहीं खरीद सकते या बड़ा मकान नहीं खरीद सकते वो फ्लोर ले सकते थे। तो ये मिक्स रिएक्शन के बाद सरकार ने विधानसभा में ये घोषणा की थी, हरियाणा के सीएम ने घोषणा की थी हम इस पर कमेटी बनाएंगे और कमेटी अपनी रिपोर्ट देगी, उसके बाद फैसला लिया जाएगा। तो कमेटी का गठन कर दिया गया है, आज ही कमेटी का गठन किया गया है। हरियाणा गवर्नमेंट का जो town and country planning department है उसने कमेटी बनाई है। क्या कमेटी है, क्या इसकी डिटेल है, वो हम जान लेते हैं। तो इसकी जो ऑर्डर कॉपी है वो मैं एक बार पढ़ देता हूँ। Constitution of expert committee to devise the further course of action regarding suspension of building plan approval case for the stilt plus 4 floor in the residential plots. जो Stilt Plus 4 फ्लोर है जो रेजिडेंशियल एरिया में बनते हैं उसको लेकर ये expert committee बनाई गई है। जैसा कि मैंने आपको बताया ये 23 फरवरी को इसको बैन कर दिया गया था पूरे हरियाणा में। और हाँ, इसके साथ साथ मैं एक अपडेट और दे दूँ, हरियाणा में बाकी जगह पर दीनदयाल जन आवास योजना पॉलिसी चल रही है और फरीदाबाद और गुड़गांव में उस पॉलिसी को भी सस्पेंड कर दिया था। कमेटी में कौन कौन लोग होंगे और ये अपनी रिपोर्ट कब देगी उसके बारे में हम इस आगे ऑर्डर कॉपी में जान लेते हैं। तो now the government has constituted the expert committee following officer to examine the issue pertaining the construction of stilt plus 4 floor comprehensively and to recommend the further course of action. इसमें पी राघवेंद्रा राव हैं, चेयरमैन है पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के, उनको शामिल किया गया। दिलबाग सिंह सिहाग हैं, फॉर्मर चीफ है टाउन एंड कंट्री प्लानिंग के, उनको मेंबर बनाया है। दिनेश चौहान है, चीफ टाउन कंट्री प्लानिंग है एचएसआईडीसी के। विजेंद्र राणा है, ये सीनियर टाउन कंट्री प्लानर है एचएसवीपी के यानी हुडा के। और इसमें एक कोई एक्सपर्ट लिया जाएगा, यानी 5 मेंबर होंगे। और ये कमेटी क्या करेगी, ये कमेटी एग्जामिन करेगी कॉम्प्रिहेंसिवली कंप्लेंट को और कंसर्न को raise by the various resident और RWS with the regard to construction and suspension of stilt plus 4 floor in the residential plots. ये ये देखेगी कि जो आरडब्ल्यूएस इसका विरोध कर रहे हैं उनकी क्या पक्ष है, और साथ में ये उन लोगों के भी पक्ष को सुनेगी जो उन लोगों का ये कहना है कि नहीं Stilt Plus 4 जारी रहना चाहिए। ये कमेटी एग्जामिन करेगी pros and cons such approval granted in the past and its implications. इसके बाद इस कमेटी का और क्या काम है वो भी जान लेते हैं। To recommend the most viable and practical further course of action to adopted along with the reasoning for the same. Expert committee shall submit its report in the period of eight weeks. यानी ये कमेटी सिर्फ अगले दो महीने में अपनी रिपोर्ट दे देगी। कई बार ऐसा होता है कि कमेटी अपनी रिपोर्ट टाइम पे नहीं दे पाती है तो उसको टाइम को एक्सटेंड कर दिया जाता है, पर हम मान के चल रहे हैं अगले दो महीने में ये expert committee अपनी रिपोर्ट दे देगी कि stilt Plus 4 जारी रहने चाहिए या इस पे परमानेंट बैन लगना चाहिए। जब ये रिपोर्ट दे देगी, इस रिपोर्ट के बेस पर सरकार फैसला लेगी कि वो आगे पूरे हरियाणा में हुडा के सेक्टरों में, चाहे वो डीडीजे के प्लॉट्स हो, वहाँ पर stilt Plus 4 बनेंगे कि नहीं बनेंगे। तो आपको सिर्फ दो महीने का वेट करना है, दो महीने में रिजल्ट आपके सामने होगा। इस कमेटी को असिस्ट करने के लिए कुछ लोगों को और लगाया गया है। इसमें एक संजय कुमार है, सीनियर टाउन कंट्री प्लानर है, उनको लगाया गया है। दिव्या डोगरा को लगाया गया है, डिस्ट्रिक्ट टाउन प्लानर है ये। इसके साथ साथ इसमें पंकज बेनीवाल को भी असिस्टेंट टाउन प्लानर है, उनको भी इसमें शामिल किया गया है। आज ये ऑर्डर आया है, चंडीगढ़ से ऑर्डर है 16 मार्च 2023 को। इस ऑर्डर को जिसने निकाला है वो मैं बता देता हूँ, टी एल सत्यप्रकाश है, टाउन एंड कंट्री प्लानिंग में ये सेक्रेटरी हैं। कॉपी फॉरवर्ड कर दी गई है सारे मेंबर्स को इसकी, ये देखिए इनके नाम है। इसके अलावा इस ऑर्डर की कॉपी बाकी जो ऑफिसर्स हैं उन तक भी पहुंचा दी गई है, ये सारी डिटेल है। और ये ऑर्डर की कॉपी ऑलरेडी हमने अपने Telegram Channel पे डाल दी है। अगर आप हमारे Telegram Channel से अभी भी नहीं जुड़े हैं तो आप हमारे Telegram Channel से जुड़ सकते हैं, उसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा। इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी, इंपॉर्टेंट ऑर्डर था, बहुत सारे लोग इससे अफेक्टेड हैं, हज़ारों लाखों लोग इससे प्रभावित हैं। बहुत सारे लोग चाहते हैं कि stilt Plus 4 पे परमानेंट बैन लग जाए, लेकिन उतने ही बल्कि उससे ज़्यादा लोग चाहते हैं stilt Plus 4 जारी रहे। ये stilt Plus 4 का बैन पूरे हरियाणा में लगा था, चाहे वो हुडा के सेक्टर हो, चाहे वो दूसरे डीडीजे के जो प्लॉट्स होते हैं, चाहे वो नॉर्मल टाउनशिप हो, सब जगह पर ये बैन लग गया था। अब आने वाले दो महीने में ये तस्वीर साफ हो जाएगी, ये क्लियर हो जाएगा कि stilt Plus 4 जारी रहेंगे कि नहीं रहेंगे। जैसा भी जो भी सरकार ऑर्डर लेगी या सरकार की जो रिपोर्ट आएगी या कमेटी की जो रिपोर्ट अगर पब्लिक डोमेन में आएगी, हम आपको सबसे पहले इन्फॉर्म करेंगे। बस ये शॉर्ट वीडियो आपको यही जानकारी देने के लिए बनाया था। हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।